क्लाइंट ने आपके साथ मीटिंग बुक करी और आप मीटिंग में हो, अब आपको समझ नहीं आ रहा कि क्या पूछा जाए क्लाइंट से। आप बस क्लाइंट क्वेश्चन पूछ रहा है, आप एक जॉब इंटरव्यू की तरह हम्म हम्म हाँ ये वो ये सब बोल रहे हो, बट ऐसे मीटिंग नहीं होती। ऐसे आप जॉब इंटरव्यू देते हो, आप business हो, आप freelancer हो, आप भी business हो, सामने वाला भी business है। Business टू business कम्युनिकेशन थोड़ा डिफरेंट होता है। तो अगर आप मीटिंग के वक्त सोचते हो कि क्या मैं बोलूँ, क्या अगला क्वेश्चन होना चाहिए और आप फंस जाते हो, तो ये वीडियो जस्ट आपके लिए है। ऐसा पहले मेरे साथ भी होता था, मैं भी हिचकिचाता रहता था, मुझे समझ नहीं आता था क्या क्वेश्चन पूछना है, अनटिल मैंने ये स्क्रिप्ट यूज़ करना शुरू किया। चलो वीडियो शुरू करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि ऐसा क्या है इस स्क्रिप्ट में और आपको क्या क्वेश्चन पूछने हैं। Let's go. तो जो कम्युनिकेशन है, मीटिंग है, वो टू वे कम्युनिकेशन है। आप भी क्लाइंट से क्वेश्चन पूछते हो, क्लाइंट भी आपसे क्वेश्चन पूछता है और दोनों एक दूसरे से, दोनों एक दूसरे को समझते हो, क्योंकि क्लाइंट को आपको हायर करना है और आपको क्लाइंट का काम करना है, तो दोनों एक दूसरे की अंडरस्टैंडिंग समझते हैं, दोनों एक दूसरे के लेवल पे होते हैं, business टू business बात होती है। तो अगर जो रुका वो एक तरह से मान लो ठुका। तो इसीलिए आपको रुकना नहीं है, आपको क्वेश्चन पूछने आने चाहिए और सही क्वेश्चन पूछने आने चाहिए, ऐसे फालतू फालतू क्वेश्चन नहीं। तो मैं आपके साथ जो शेयर करने जा रहा हूँ ये वैसे बेसिकली web design के लिए है ये क्वेश्चन, बट आप इसे अपने हिसाब से, अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनर हो या freelancer हो किसी और चीज़ में लाइक सोशल मीडिया, आप अपने हिसाब से इन क्वेश्चंस को फ्रेम कर सकते हो और अपने क्वेश्चन की लिस्ट बना सकते हो, जिसे आप अपने पास अपने लैपटॉप में खोल के रख सकते हो और हैंडी रख सकते हो ताकि आप क्वेश्चन पूछो। और हाँ, मीटिंग के वक्त नोट्स लिखना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इससे लगता है कि आप क्लाइंट को सुन रहे हो और आप क्लाइंट को समझ पा रहे हो, आप इंपॉर्टेंट चीज़ों को नोट डाउन कर रहे हो, क्लाइंट को इससे आप पे ट्रस्ट बनता है। So this is the exact list of questions you should ask to build authority and increase the trust of your client. और ये स्क्रिप्ट अगर आपको चाहिए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नीचे कमेंट में लिखना स्क्रिप्ट, मुझे ये स्क्रिप्ट चाहिए, मैं आपको स्क्रिप्ट शेयर कर दूंगा। इस वीडियो का मेरे, मेरा गोल है कि इस वीडियो पर सौ लाइक आएंगे, सौ लाइक आते ही मैं नीचे कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा स्क्रिप्ट को, तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलो शुरू करते हैं। तो पहला question, how do I address you. इसका मतलब है कि आप क्लाइंट को से पूछते हो कि मैं आपको कैसे एड्रेस करूं, आपका नाम क्या है, तो वो आपको अपना नाम बताएंगे। तो जो भी है मिस्टर माइक या माइक या ओनली माइक, हमेशा माइक जी मत बोलना क्योंकि फॉरेन क्लाइंट होंगे तो माइक जी मत बोलना, माइक बोलना only. Hi Mike, how are you, how is everything going with you, ऐसे। और अगर इंडियन क्लाइंट है तो जी लगाना जरूरी होता है क्योंकि आपको रिस्पेक्ट दिखानी होती है। तो, तो पहले आपको उनका नाम पूछना है, how do I address you. उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, what is the name of your business, आपके business का नाम क्या है और आप क्या करते हो, आपका business किस रिलेटेड है, आपको ये जानना है ताकि आपको पता हो क्लाइंट के बारे में, क्लाइंट की इंडस्ट्री के बारे, बारे में और वो क्या business करते हैं उसके बारे में। Then आपको क्वेश्चन पूछना है कि आपको एक नई website चाहिए या आप एक पुरानी website को रीब्रांड करना चाहते हो, री रीडिज़ाइन करना चाहते हो, ये आपका अगला क्वेश्चन होना चाहिए। वो बोलेंगे हाँ मुझे नई website चाहिए, और या फिर वो बोलेंगे मुझे रीडिज़ाइन करवाना है। देन आपका अगला क्वेश्चन होगा कि आपको website क्यों चाहिए या आप रीडिज़ाइन क्यों करवाना चाहते हो। ये क्वेश्चन बहुत पावरफुल है, सिली लगेगा आपको कि यार ऐसा क्वेश्चन कौन पूछता है, बट ये बहुत पावरफुल है। इससे आपको क्लाइंट के गोल नजर आते हैं कि एक्चुअली में उन्हें नई website बना वो क्यों बनवाना चाहते हैं और उससे उनका क्या फ़ायदा होने वाला है। तो आपको ये पता चलता है ये क्वेश्चन पूछ के आप उनको समझ पाते हो। अब बाय बाय चांस उन्हें लीड जनरेट करना है, आपने website बना दी, उसमें कॉन्टैक्ट फॉर्म ही नहीं है, पॉपअप फॉर्म ही नहीं है, पॉपअप नहीं दिख रहे, तो लीड जनरेट कैसे होगी? तो इसीलिए आपको जानना चाहिए कि उन्हें website क्यों चाहिए, उनका प्राइमरी गोल क्या है वेबसाइट्स के साथ। Same with social media, same with Facebook ads. आप क्वेश्चन पूछते हो, वो आंसर देते हैं, आपको समझ आता है उनकी प्रॉब्लम और वो क्या अकम्प्लिश करना चाहते हैं अपनी website के साथ या अपने marketing एफर्ट्स के साथ। उसके बाद आपको पूछना है व्हाट सर्विसेज या प्रोडक्ट डू यू ऑफर. आप क्या सर्विसेज देते हो या आपका क्या प्रोडक्ट है या आपका business क्या करता है। इससे आपको पता चलता है कि वो क्या कर रहे हैं, क्या उन्हें बेचना है, क्या वो करते हैं और आप उसके हिसाब से कैसे उनकी website बना सकते हैं। ये चीज़ आपको पूछनी है ये जानने के लिए। उसके बाद आपको पूछना है how much does your service slash product cost. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बहुत से लोग ये चीज़ नहीं पूछते कि उनकी प्रोडक्ट सर्विस की क्या कॉस्ट है, बट एक चीज़ बताऊं, ये आप पूछते हो तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाता है कि क्लाइंट कितना बड़ा है या कितना छोटा है। अगर मान लो वो कोई कोर्स बेच रहा है दो सौ डॉलर का, तो उसके पास नहीं होगा बजट पाँच हज़ार की डॉलर website, पाँच हज़ार डॉलर की website बनवाने का। वो may be maximum to maximum हज़ार पंद्रह सौ डॉलर खर्च करेगा। बट अगर कोई ऐसा प्रोडक्ट बेच रहा है जिसकी कॉस्ट है five thousand dollar, ten thousand dollar, तो आप आराम से उसे फाइव थाउजेंड डॉलर चार्ज कर सकते हो उसकी website की, क्योंकि उसका business बड़ा है, उसका रेवेन्यू बहुत ज़्यादा है, तो आप उसे कम प्राइस पे नहीं क्लोज करोगे। अगर आप उसे पाँच सौ डॉलर बोल दोगे तो उसे ट्रस्ट नहीं आएगा आपके ऊपर, उसे बोलेगा कि यार मैं बड़ा business हूँ, मुझे अच्छे लोगों से काम कराना है, ये बंदा तो चीप लग रहा है, तो इस, ये शायद मुझे क्वालिटी वर्क करके नहीं देगा। तो ये पूछना, ये क्वेश्चन पूछना बहुत इंपॉर्टेंट है कि how much does your service slash product cost. इससे आपको पता चलता है क्लाइंट को, क्लाइंट किस ब्रैकेट रेंज में आता है, प्राइस रेंज में आता है, और आप उसे अकॉर्डिंगली प्राइस पिच कर सकते हैं। Then what does your future look like, मतलब आपसे उन्होंने website बनवा ली, अब क्या उनका फ्यूचर दिखता है उन्हें कि मे बी रेवेन्यू इंक्रीज हो गया, ग्रोथ इंक्रीज हो गई, ऐसा क्या उनको चाहिए, उनका फ्यूचर किस तरह का दिखना चाहिए, ताकि आपको पता रहे कि उनको website से क्या एक्सपेक्टेशन है और आप क्या उनकी एक्सपेक्टेशन पूरी करते हैं, कर सकते हैं या नहीं। अगर आपको लगता है कि इनकी एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा है और मुझे नहीं लगता कि मैं ये कर पाऊँगा, तो आप उन्हें राइट डायरेक्शन में पॉइंट कर दीजिए, किसी और के पास भेज दीजिए। वो आपको हमेशा याद रखेंगे कि हाँ ये बंदा जेन्युइन था, इसने मुझे कुछ सेल नहीं किया, और ज़बरदस्ती मुझे क्लोज करने की कोशिश नहीं करी, बल्कि मुझे सही डायरेक्शन दी। आपको उन्हें सही डायरेक्शन देनी है, उनका एडवोकेट बनना है, उनके लिए बेस्ट डिसीजन लेके आना है। देन आपको पूछना है who are your main competitors, और अगर आपके पास वेबसाइट्स की लिस्ट है तो आप मुझे भेज सकते हैं। तो इससे क्या पता चलता है, आप जब उनसे कॉम्पिटिटर के बारे में जानते हैं तो आप उनके कॉम्पिटिटर के ऊपर स्टडी कर सकते हैं कि उनकी website कैसी है, वो क्या काम करते हैं, कैसा दिखता है उनकी, क्योंकि आपकी करंट करंट क्लाइंट की website नहीं है तो आपको नहीं पता कि आपको क्लाइंट की कैसी website बनानी है। तो आप उनके कॉम्पिटिटर को स्टडी करोगे, उनकी website कैसी है, क्या है, और आप कैसे उनसे बेटर website बना सकते हो, बेटर उन अपने क्लाइंट का प्रोडक्ट सर्विस को शो कर सकते हो और अपने क्लाइंट को उनके कॉम्पिटिटर से आगे लेके जा सकते हो। उसके अलावा एक और question, what makes you different from your competitor. अब इसका उनके पास एक जवाब होना चाहिए, ये नहीं कि हम सस्ते हैं या बेटर हैं, ऐसा नहीं, सिंपल नहीं, डायरेक्ट कुछ यूनिक सेलिंग पॉइंट होना चाहिए आपके क्लाइंट के पास जिसको आप website पे शो कर सको या जिसको आप एड्स में दिखा सको या जिसको आप सोशल मीडिया पे प्रमोट कर सको। तो एक यूनिक सेलिंग पॉइंट होना चाहिए आपके क्लाइंट का। तो आपको ये क्वेश्चन पूछना बहुत ज़रूरी है कि what makes you different from your competitor. हर कोई डिफरेंट होना चाहता है अपने कॉम्पिटिटर से, और अगर वो डिफरेंट नहीं है तो कॉम्पिटिटर उन्हें आराम से हरा सकते हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है पूछना। Then who is your target audience, आपकी टारगेट ऑडियंस कौन है? बड़े business वाले लोग हैं या बच्चे हैं या 18 से 24 एज ग्रुप है उनकी, मतलब किस एज ग्रुप के हैं? क्योंकि आप जब आप टारगेट ऑडियंस को समझ सकते हैं तभी आप उनके लिए उस टारगेट ऑडियंस को एक अपीलिंग website बना सकते हैं जो उनको अपील करे, उनके लेवल की, उनके स्टैंडर्ड की website बना सके। अब मे बी अगर उनके टारगेट ऑडियंस किड्स हैं तो आप थोड़ा फनी टाइप की, थोड़ा कलरफुल website बनाओगे। बट अगर उनकी टारगेट ऑडियंस प्रोफेशनल्स हैं, business टू business है, तो आप बिल्कुल प्रोफेशनल website बनाओगे जो as a business to business speak करेगा। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि उनके आइडियल क्लाइंट्स क्या हैं, ताकि आप उनके लिए एक उनके आइडियल क्लाइंट्स को दिमाग में ध्यान में रखते हुए उनके कंटेंट बनाओ, उनके website बनाओ, पोस्ट बनाओ या एड्स रन करो। उसके अलावा what information does your audience need from your website, आपके ऑडियंस को आपकी website से क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए? उनका गो उनका आंसर कुछ भी ऐसा हो सकता है कि आ, वो हमारे प्रोडक्ट के बारे में, सर्विस के बारे में अच्छे से जाने, या फिर आ, वो हमसे रिपीटेड डील करें, या हमें इंडस्ट्री में ट्रस्ट करें, या फिर हमारे कॉम्पिटिटर के ऊपर हमें चूज़ करें हमारे कॉम्पिटिटर को छोड़ के, ऐसा कुछ वो आपको जवाब देंगे। तो आपको ये क्वेश्चन का ध्यान रखना है कि आपके ऑडियंस को उनकी आपकी website पे जाके आ, क्या उन्हें इन्फॉर्मेशन चाहिए ताकि आपकी website उन्हें बेटर सर्व कर सके, आपने जो website बनाई है आपकी क्लाइंट की नीड को सर्व कर सके। Then what are your top three goals for this project, वो गोल्स बताएंगे कि मुझे ज़्यादा sales चाहिए, मुझे ज़्यादा लीड्स जनरेट करनी है, मुझे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करना है, या मुझे ब्रांड अथॉरिटी बनानी है, मुझे क्रेडिबिलिटी इस्टेब्लिश करनी है, मुझे कॉम्पिटिटर्स को पीछे करना है, या मुझे एड्स रन करने हैं, या मुझे एसईओ करवाना है, गूगल में रैंक करना है। तो ये गोल्स होते हैं जो एक प्रोजेक्ट के साथ एसोसिएटेड होते हैं, वो आपको जानना है कि उनके एक्चुअल गोल्स क्या हैं। इस क्वेश्चन के साथ आप वो पूछ सकते हैं, समझ सकते हैं। बहुत important question, what will define this project as successful? क्योंकि क्या है कि एक website banana is not a success for you and neither for client. एक सिर्फ website बनाने से सक्सेस डिफाइन नहीं होती, website बनाने के बाद क्या रिजल्ट आते हैं उससे डिफाइन होती है सक्सेस। website बना के बनाने का उनकी sales बढ़ गई, उनके कन्वर्जन बढ़ गए, उनके क्लाइंट आना ज़्यादा शुरू हो गए, ये डिफाइन करता है कि आप सक्सेसफुल हुए या नहीं हुए। तो आपको ये क्वेश्चन जरूर पूछना है कि what will define this project as successful, कि किस वजह से आप ये समझ पाएंगे कि आपका ये प्रोजेक्ट है सक्सेसफुल हुआ, मेरे साथ काम करना सक्सेसफुल हुआ, ये आपको पूछना है। Then again फिर वो यूजुअल स्टफ website के बारे में कि क्या-क्या फीचर आपको चाहिए, write any, what are your three of favourite website, what features do you need on your website to be successful, are you interested in SEO services, अगर आप उन्हें रिटेनर पे रखना चाहते हैं, are you interested in ongoing support and maintenance, if you need a website redesign, why do you think so, please provide the URL of your existing website, जो आपकी एग्जिस्टिंग website है वो कैसी दिखती है और आप नई website में क्या चाहते हैं, क्या इंप्रूवमेंट चाहते हैं। What are what are three things that your current website does well जिसको आप नई website में मूव करना चाहते हैं, और या कौन सी ऐसी चीन, तीन चीज़ें जो आप अपनी करंट वेबसाइट्स में चेंज करना चाहते हैं और नई website में इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं। और उसके अलावा आप ये सब पूछ सकते हैं कि is there any particular thing you want on your website, like lead magnet, newsletter, calendar booking, live chat, social media integration, blog, portfolio, gallery, video integration, payment integration, add to cart, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। sales, uh, कुछ प्रोडक्ट सेल करना है, ई बुक सेल करनी है, मर्चेंडाइज सेल करनी है, किस टाइप के फीचर्स आपको website के ऊपर चाहिए। Then उसके बाद आपको यूजुअल पूछना है कि आपके पास कोई स्टाइल गाइड है, ब्रांडिंग है या गाइडलाइंस हैं, क्या आपके पास लोगो है या मुझे ही लोगो क्रिएट करना है या ब्रांडिंग मुझे करनी है। तो आप ब्रांडिंग के अलग से सेपरेटली चार्ज कर सकते हैं अगर उनके पास ब्रांडिंग नहीं है, लोगो नहीं है, लोगो के अलग से सेपरेटली चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि आप web design हो, आप सिर्फ web design कवर करते हो, लोगो और ब्रांडिंग के आप अलग से चार्ज करोगे। और अगर आपको आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता तो आप किसी से आउटसोर्स कर सकते हो। और लास्ट थिंग, आपके पास क्या डोमेन और होस्टिंग ऑलरेडी है या नहीं है, आ, नहीं है तो आप उनको एक लिंक भेज सकते हैं कि आपको यहाँ से परचेज करनी है डोमेन होस्टिंग, या आप अगर उन पे है तो उनसे लॉगिन डिटेल्स मांग लो, क्रेडेंशियल्स मांग लो।
उसके अलावा लास्ट बट नॉट लीस्ट, उनका आइडियल लॉन्च डेट आपको पता होना चाहिए कि क्लाइंट कब website लॉन्च करना चाहता है। अब वो बोले कि मुझे पंद्रह दिन में चाहिए, आपको सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल गई, आपने बोला पंद्रह दिन में तो नहीं हो सकता, आप उन्हें टाइम फ्रेम दोगे कि नहीं पंद्रह दिन नहीं, एटलीस्ट आपको दो महीने चाहिए website को फुल्ली कंप्लीट करने के लिए, तो आप अपनी लॉन्च डेट एक्सटेंड कर लीजिए। या अगर वो ऑलरेडी दो महीने का लॉन्च डेट या तीन महीने का लॉन्च डेट लेके चल रहे हैं, then it's fine for you to start working on the website project. और अगर वो कम टाइम में चाहते हैं काम, तो आप उन्हें पिच कर सकते हैं कि देखिए इतने कम टाइम में काम करना मुश्किल है क्योंकि मेरे पास और भी प्रोजेक्ट्स होते हैं, तो मुझे आपके प्रोजेक्ट पे ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा और आपके प्रोजेक्ट को प्रायोरिटी लेनी पड़ेगी, तो इसके लिए इतना चार्ज एक्स्ट्रा लगेगा। ये आप अभी नहीं बोलोगे, लास्ट में बोलोगे जब आप क्लाइंट के बजट के बारे में बातचीत करना शुरू करोगे, क्योंकि आप जितना फास्ट काम करके रहोगे उतना ज़्यादा आपके चार्जेस होंगे। Last but not least, how does your budget look like? इसमें आप कुछ ऑप्शन दे सकते हो, no bar for my dream website, the budget is less और tight, will decide after the proposal, या I don't know I will need help to decide the budget, या वो आपसे बजट के लिए हेल्प मांग रहे हैं कि आप बताओ क्या बजट होगा, और या फिर वो प्राइस शॉपर हैं आपकी तरह, वो दस लोगों से अभी और इंटरव्यू करेंगे और बोलेंगे कि हाँ जी सबसे सस्ता मुझे मिल गया है, मैं उसके उससे करवा रहा हूँ, आपसे सस्ता है बहुत ज़्यादा। तो इसीलिए आपको ये क्वेश्चन पूछना ज़रूरी है कि आपको आपका बजट फिक्स्ड है, लिमिटेड है, फ्लेक्सिबल है, या कोई बजट नहीं है, मैं बजट बताऊं, या आपके पास बजट है वो आप मुझे बता दो, या आप कोट्स कलेक्ट कर रहे हो, आप और भी डिज़ाइनर्स से बात कर रहे हो और आप फिर डिसाइड करो कि किसके पास आपको जाना है। तो इससे आपको पता चलता है कि ये क्लाइंट कितना कमिटेड है, ठीक है। अब कमिटेड से मुझे याद आया, आप उसके बाद ये भी पूछ सकते हो how committed are you on a scale of one to ten with working with me. वो आपको अगर बोलते हैं एट नाइन, तो मतलब वो आपके साथ काम करने के लिए इंटरेस्टेड है। और अगर वो बोलते हैं कि फाइव या फोर, मतलब वो थोड़ा सोच रहे हैं अभी, उनको टाइम चाहिए सोचने के लिए कि वो आपसे काम कराएं या नहीं कराएं। तो दोस्तों ये थी लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस, आपको चाहिए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और हंड्रेड लाइक्स चाहिए मुझे इस वीडियो के ऊपर। हंड्रेड लाइक्स होते ही मैं ऑटोमेटिकली कमेंट्स में पिन कर दूंगा स्क्रिप्ट, वरना नीचे कमेंट्स में जाके लिखिए कि मुझे स्क्रिप्ट चाहिए और मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। तो इससे पहले आप वीडियो को क्लोज कर दो, आपको बताना चाहता हूँ अगली वीडियो आ रही है मेरी step by step tutorial on how to handle sales call, तो उसको देखने के लिए आपको पता ही है क्या करना है। मिलते हैं नई वीडियो में, सी you, bye bye.